नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. पिछले कई दिनों में आपने वीडियो देखा होगा मीडिया पर, सोशल मीडिया पर कि हमारे शहरों से कितने हज़ारों लाखों दिहाड़ी मजदूर अपने घर जाने की कोशिश कर रहे थे, गांव जाने की कोशिश कर रहे थे। लॉकडाउन होने के बावजूद अपना जान जोखिम में डालकर सैकड़ों किलोमीटर हमारे हाईवे पर चलकर वो जाने की कोशिश कर रहे थे घर। और आप में से बहुतों ने ये भी सोचा होगा कि काश हम एक अमीर देश होते और हमारे गरीब ऐसे मजबूर ना होते, काश हम अमेरिका होते, काश हम यूरोप होते हैं। लेकिन सवाल ये है कि Coronavirus के चलते अमेरिका में क्या हो रहा है ये भी जानना ज़रूरी है। अगर अमेरिका, जो कि दुनिया का सबसे अमीर देश है, अपने लोगों को महफूज रख पाता है, तो ये बताइए कि अमेरिका में इतने लोगों की नौकरी क्यों जा रही है जब से वहाँ पर लॉकडाउन हुआ है। एक अनुमान कहता है कि हर तीन में से एक आदमी की नौकरी जाएगी Coronavirus के चलते। और साथ में एक और चीज़ है कि लोग मरेंगे तो इसका एक बड़ा कारण ये भी होगा कि अमेरिका में मेडिकल सिस्टम बिल्कुल ठप है, सिर्फ अमीरों के लिए है। बहुत लोगों के पास हॉस्पिटल जाने के पैसे नहीं है। अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग 10 लाख लोगों को वेंटिलेटर सपोर्ट की ज़रूरत होगी अमेरिका में, ये Coronavirus के चलते। वेंटिलेटर सपोर्ट क्या होता है? जब आपके फेफड़े काम करना बंद कर देते हैं, जो कि Coronavirus में बुजुर्गों को होता है, न्यूमोनिया जब हो जाता है, तब कभी-कभी आपको एक मशीन पे डाला जाता है, जो मशीन आपको सांस लेने में मदद करता है, इसको वेंटिलेटर कहा जाता है। अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर 10 लाख लोगों को वेंटिलेटर सपोर्ट की ज़रूरत होगी तो टर्न बाय टर्न आपको कम से कम 1,70,000 से लेकर 2 लाख वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन पूरे अमेरिका में आप देखिए, दुनिया के सबसे अमीर देश में सिर्फ 1 लाख वेंटिलेटर हैं, यानी कि आधे, जितना ज़रूरी है उसका आधा। तो सबसे अमीर देश होने का फ़ायदा क्या, जहां एक वायरस आकर एक तिहाई लोगों की नौकरी छीन सकती है और साथ में एक वायरस के चलते आधे लोगों को मेडिकल सपोर्ट नहीं मिल सकता क्योंकि वो इतना महंगा है। तो सवाल खड़ा होता है कि क्या पूरे दुनिया का अर्थव्यवस्था जो है उसको बदलने का वक्त आ गया है ताकि आम लोगों की नौकरी एक वायरस न छीन पाए और आम लोगों की जिंदगी बच जाए। इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में।
आपने इन्फ्लुएंजा या सीजनल फ्लू का नाम सुना है या नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन वो एक जो सर्दी ज़ुकाम बुखार होता है, सीज़न क्या होता है आप जानते हैं, लगभग जो सर्दी का सीज़न होता है उसमें ज़्यादा होता है, इसको फ्लू कहते हैं और ये वायरस से होता है। अमेरिका में हर साल एक फ्लू सीज़न चलता है लगभग अक्टूबर से लेकर मार्च तक, और हर साल हज़ारों लोग उसमें मरते हैं। इसी साल 2019 अक्टूबर से लेकर 2020 फरवरी तक अमेरिका में लगभग 18,000 लोग मरे हैं सीजनल फ्लू से, यानी कि जो सर्दी ज़ुकाम के बाद न्यूमोनिया हो सकता है उससे मरे हैं 18,000 लोग इसी सीज़न में। उसके तुलना में देखिए Coronavirus से 5,000 लोग मरे हैं। ये तो कम नंबर है। 2017-18 में बताया जाता है 60 से 80,000 लोग अमेरिका में मरे थे सीजनल फ्लू से। और ये जो सीजनल फ्लू होता है उसमें भी ज़्यादातर लोग जो मरते हैं वो बुज़ुर्ग होते हैं और बहुत लोग अस्पताल तक पहुंच नहीं पाते क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है। अस्पताल में पहुंचते भी है तो जब बहुत सारे पेशेंट आ जाते हैं तो आईसीयू खाली नहीं होता है, वेंटिलेटर नहीं होता है। इसी के चलते अमेरिकी सरकार ने 2007-8 में तय किया था कि वेंटिलेटर बढ़ाने पड़ेंगे देश में। उस वक्त वेंटिलेटर कम थे, लगभग बासठ हज़ार के आसपास वेंटिलेटर थे, 60 से बासठ हज़ार के आसपास वेंटिलेटर थे, और कहा गया था कि सत्तर हज़ार और वेंटिलेटर की ज़रूरत है अमेरिका में। हर साल जो फ्लू होता है, ये Coronavirus की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, हर साल जो फ्लू होता है उससे जूझने के लिए। और 2010 में, लगभग आज से 10 साल पहले, एक छोटे कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। कंपनी का नाम था न्यूपोर्ट। उसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था कि सस्ते में वेंटिलेटर बनाकर कंपनी देगी। एक वेंटिलेटर मार्केट प्राइस उसका लगभग 7 लाख रुपए के आसपास था, ये कंपनी 2 लाख के आसपास में देने वाली थी और अमेरिकी सरकार ने इनको चालीस हज़ार वेंटिलेटर बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया था। अब इसको डेवलप करने में लगभग 3 साल लगे और जब न्यूपोर्ट कंपनी जो वेंटिलेटर सस्ते बना रही थी वो मार्केट करने के स्टेज पे आ गई तो क्या हुआ, वह न्यूपोर्ट को एक बड़े कंपनी ने खरीद लिया। इस कंपनी का नाम था Covidian. Covidian क्या करती है, ये मेडिकल इक्विपमेंट बनाती है। Covidian ने जब ये कंपनी खरीद ली तो ये जो पूरा कॉन्ट्रैक्ट था सस्ते में वेंटिलेटर बनाने का, उसको उन्होंने लगभग बंद कर दिया, मतलब वो फाइल ही लगभग बंद कर दिया और कहा कि देखिए ये बनाना मुश्किल है क्योंकि इससे हमें मुनाफा नहीं होगा, हो सकता है नुकसान हो जाए, तो हम बनाना नहीं चाहते। क्योंकि आप जानते हैं कि बड़े जो अमीर देश हैं वहाँ पे चलता क्या है, पूंजीवाद, मुनाफे का खेल। कहा जाता है कि हर आदमी, हर कंपनी अगर सिर्फ अपनी मुनाफे की सोचे तो सबका भला होगा, क्योंकि मुनाफा करने के लिए वो ज़्यादा काम करेंगे और उससे ज़्यादा क्षमता बढ़ेगी, कुशल तरीके से वो सब कुछ बनाएंगे और ये सबके लिए अच्छा है। क्या ऐसा हुआ? जी नहीं। मुनाफा कमाने के लिए Covidian ने क्या किया, फाइल बंद कर दिया, बनाना बंद कर दिया और अंत में यूएस को ये कॉन्ट्रैक्ट बंद करना पड़ा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट हमें कहती है कि अमेरिका के जो ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया था, वो कहते हैं कि Covidian ने जानबूझकर ये छोटी कंपनी न्यूपोर्ट को खरीद लिया था। इसका कारण यही था ताकि न्यूपोर्ट सस्ते में वेंटिलेटर ना बना पाए। अगर न्यूपोर्ट सस्ते वेंटिलेटर बेचने लगी तो फिर प्रॉफिट का क्या होगा, मुनाफे का क्या होगा। Covidian जैसे बड़े कंपनियां जो सात-सात लाख में एक-एक वेंटिलेटर बेचती थी, उनका क्या होगा। तो बड़े कंपनियों का जवाब साफ था कि देखिए, आप अगर जीना चाहते हैं, वेंटिलेटर पर बैठना चाहते हैं, वेंटिलेटर से सांस लेना चाहते हैं, तो हॉस्पिटल को पैसे दीजिए और हॉस्पिटल पैसे लेगी, हमसे खरीदेगी और इसी से अच्छा खासा मेडिकल सिस्टम चलेगा, मुनाफे वाला मेडिकल सिस्टम। अब सोचिए, अमेरिका दुनिया का सबसे अमीर देश, पूंजीवाद के चलते सबसे अमीर देश बना हुआ है अमेरिका। वहाँ पे एक गैलप पोल, गैलप एक सर्वे होता है, सर्वे कंपनी है, उन्होंने एक पोल किया था 2019 में, जिसमें 25% लोगों ने कहा कि उनके परिवार में कम से कम एक ऐसे आदमी हैं जिन्होंने मेडिकल सपोर्ट नहीं लिया, वो अस्पताल नहीं गए, डॉक्टर के पास नहीं गए क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे। आ, बड़ी बीमारी के चलते, ये छोटी बीमारी की बात नहीं है, बड़ी बीमारी के चलते भी वो नहीं गए क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे। 2009 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने एक जांच की जिसमें उन्होंने कहा कि हर साल अमेरिका में 45,000 लोग मरते हैं क्योंकि उनके पास मेडिकल इंश्योरेंस नहीं है, वो अस्पताल नहीं जा सकते, इसलिए वो अपना इलाज नहीं कर सकते। बहुत लोग सिर्फ फ्लू यानी कि इन्फ्लुएंजा से भी मर जाते हैं, न्यूमोनिया से मर जाते हैं। यानी अमेरिका जैसे देश में अगर लोगों के पास मेडिकल इंश्योरेंस होता या लोग अस्पताल जा सकते, अस्पताल में इलाज सस्ता होता, अस्पताल में वेंटिलेटर होता, तो ये 5000 लोग शायद ना मरते। शायद Donald Trump को ये ना कहना पड़ता कि हो सकता है कि अमेरिका में 2 लाख लोग इस Coronavirus के चपेट में आ जाए, उनकी मौत हो सकती है। ये तो हुई मेडिकल की बात, ये तो हुई अस्पताल जाने की बात। अब आप बात करते हैं, जिसकी शुरू में भी मैंने थोड़ी सी जिक्र की थी, कि Coronavirus के चलते दुनिया के सबसे अमीर देश में लोगों का क्या हाल होने वाला है।
एक अनुमान एक नया आया है कि 4.7 करोड़ यानी कि 4 करोड़ 70 लाख लोगों की नौकरी जा सकती है Coronavirus के चलते जो लॉकडाउन हुआ है। भारत की बात तो आप छोड़िए ही, यहाँ पर तो भुखमरी से बहुत लोग मरते हैं, इलाज न कर पाने के कारण बहुत लोग मरते हैं, लेकिन दुनिया के सबसे अमीर देश में भी यही हो रहा है और हर साल होता रहा है। तो सवाल सिर्फ अमीर गरीब देशों का नहीं है, सवाल ये भी है दोस्तों कि क्या हम सब अपनी मांग थोड़ी कम कर सकते हैं। आप देखिए, लॉकडाउन के चलते आप बहुत कुछ नहीं कर रहे हैं, बाहर बर्गर पिज्ज़ा नहीं खा रहे हैं, गाड़ी में नहीं जा रहे हैं, आप अब सोच रहे हैं कि हम बाहर थोड़ा सा साइकिल भी चला ले तो बहुत अच्छा होगा। कोई आप नहीं सोच रहे कि मेरे पास छोटी गाड़ी है, बड़ी गाड़ी हो जाती। तो सवाल ये है कि क्या हम सब अपनी मांग थोड़ी सी कम कर सकते हैं? पूंजीवाद क्या हमको कहता है कि मांग बढ़ाइए, खर्चा कीजिए, ये खरीदिए, वो खरीदिए। क्या हम सब इसको कम कर सकते हैं ताकि गरीबों को भी अन्न मिले? क्या गरीब या सब लोग जाकर अस्पताल में अपनी चिकित्सा करवा पाए? क्या हम ये कर सकते हैं? ये सवालों को उठाना ज़रूरी है। जवाब उतना आसान नहीं है, लेकिन कम से कम सवाल तो उठाइए।